मित्रों नमस्कार। आज हमारे साथ हमारे एक उस्ताद जी हैं जो बहुत सारी गाड़ियां चला कर हमारे साथ विद्यालय में स्टाफ में आए हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, जिन्होंने ट्रक भी चलाई है, छोटी गाड़ी भी चलाई है, बड़ी गाड़ी भी चलाई है। तो उनसे उन्होंने गाड़ी कैसे सीखा और उनके जीवन का एक्सपीरियंस कैसा रहा, स्टार्ट कैसे किया, कितने दिन में वो ड्राइवर बने और नए ड्राइवर जो सीखना चाहते हैं उनके लिए क्या सलाह देते हैं, इसके बारे में एक रिकॉर्डिंग वीडियो उनकी बनाएंगे हम, जिनसे उनका अनुभव हम लेंगे, आप लोगों तक पहुंचाएंगे, जिससे आपको सुविधाजनक लगेगा, ताकि आपको गाड़ी सीखने में आसानी हो, सरलता हो। ठीक है, आइए मिलते हैं उस्ताद जी से। राम राम उस्ताद जी।
राम राम भैया।
पहले अपना शुभ नाम बताइए उस्ताद जी।
चंद्रपाल यादव।
चंद्रपाल यादव जी हैं।
जी।
और उस्ताद जी कितने साल हो गए आपको ड्राइविंग करते हुए?
अरे हमको तो हो गया सर समझ लीजिए नब्बे सन नब्बे से हाईवे लाइसेंस है हमारा।
सन नब्बे से हैवी लाइसेंस है।
जी जी।
उसके पहले छोटी गाड़ी भी चलाते, ड्राइविंग तो उससे पहले करते थे, और नब्बे से आप हैवी।
हाँ उसके पहले छोटी। जी जी जी। लम नब्बे से हाईवे चलाए हैं जी बड़ी गाड़ी।
हाँ, तो लगभग पच्चीस से छब्बीस साल हो गया आपको।
हम्म, जी हो गया।
हाँ, तीस पैंतीस साल लगभग मान के चलिए, है ना?
हाँ पैंतीस साल जी।
हाँ, तो लगभग लगभग स्टार्ट। अच्छा ये बताइए कि शुरुआत आपने कैसे सीखी थी गाड़ी, ये बताइए
हम्म। शुरुआत तो ऐसे अंदर अंदर से लगाव था कि हमको गाड़ी चलाना है।
सबसे पहले। हाँ हाँ हाँ
तो कोई ट्रैक्टर जाता था ईंटा भट्ठे पर से या कहीं जुताई करने जाता था तो उसको बैठ के उसके साथ में घंटे दो घंटे वो बिताते थे, उसको देखते थे, बस केवल देख रहे थे शुरू से।
हाँ। अच्छा। हाँ ठीक। देखते थे। अच्छा। हाँ, लगन शुरू से थी कि ड्राइवर बनना है।
और हमारे जो बड़े भाई थे वो हमसे पहले ड्राइवर थे।
अच्छा।
तो एक बार उनकी तबीयत ख़राब हो गई और लकड़ी लोड करने गए थे, ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर ट्राली से।
ठीक। अच्छा। अच्छा।
तो हम भी गए, बोले कि चलो हमारे साथ तुम भी चलो।
ठीक।
चले गए।
हाँ।
वहाँ गए तो उन्होंने कहा कि गाड़ी लोड करवाया, बाहर निकाल के कहा कि तुम धीरे धीरे ले चलो, आराम से।
आराम से धीरे धीरे करके बगल में बैठे थे।
बगल में बैठे थे।
ठीक।
तो मैं धीरे धीरे लेके चला।
हाँ। ठीक।
उसके बाद उन्होंने जो है एक जगह बैक करना था तो मतलब आगे जाना था, हमको लगा दिए बैक गियर।
हाँ। हाँ।
बैक गियर लगा दिए तो एक कनपटा घसीट के उन्होंने हमको
<laughs> एक,
<laughs> एक झापड़ मार दिया।
एक झापड़ पड़ा है। ठीक।
तो भाई अब अंदर अंदर बहुत गुस्सा आई, लेकिन अब हमारे उस्ताद भी हैं, हमारे बड़े भाई भी थे जी, अब क्या कहें।
उस भाई भी है। हाँ।
फिर हम चले आए, फिर आए साथ में वापस शाम को।
ठीक। हम्म।
उसके बाद जो है फिर ऐसे चलता रहा धीरे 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 धीरे।
हाँ हाँ।
फिर इसमें जो है पीडब्ल्यूडी का काम चल रहा था, तो वहाँ ट्रैक्टर आया, ट्राली आया, जो गिट्टी शिफ्ट करना था इधर उधर साइड पे।
ठीक। हाँ, हाँ, हाँ।
तो उसका ड्राइवर जो है गाड़ी दे के हमको चला गया।
हाँ।
दे के चला जाए और बोले, और उसी में हम आगे पीछे करते रहे तो वो चार पहिया की ट्राली थी।
तो आप उसी में आगे पीछे। अच्छा।
तो उसको आगे हम ले जाते थे, पीछे करना होता था तो ट्राली खुलवा के
<laughs> पीछे नहीं कर पाते थे उस समय शुरुआत में।
पीछे नहीं कर पाते थे।
हाँ।
लेबर जो है, इतने लेबर रहते थे ना कि वो चार पहिया की ट्राली थी, खोल के वो खुद घुमा लिए रहे।
हाँ। हाँ, ये।
और उसके बाद जो है जब आगे चलाना शुरू कर दिया, धीरे धीरे चलाने लगे ट्रैक्टर।
हाँ, धीरे-धीरे चलाने लगे ट्रैक्टर जब। फिर उसके बाद?
फिर उसके बाद ये बोलेरो चलाया, ये उस समय कमांडर थी, कमांडर जीप थी, तो कमांडर चलाया।
हाँ। कमांडर जीप थी, हाँ। हाँ, हाँ। ठीक।
उसके बाद फिर मार्शल चलाया, फिर मार्शल के बाद बोलेरो चलाया।
ठीक। हाँ, ठीक।
बोलेरो के बाद फिर हम उस पर बड़ी गाड़ी पे गए।
तो हाँ, ये बताइए जैसे बड़ी गाड़ी जब आप गए छोटी गाड़ी के बाद तो आपको शुरुआत से ही आप चलाने लगे या कुछ दिन सीखना पड़ा, अनुभव लेना पड़ा, ये बताइए?
नहीं नहीं, जब हम ऐसे बोलेरो चला रहे थे तो हमको एक उस्ताद मिले और बोले कि यार इसमें क्या तुमको मिलता है, चलिए जो है तुम बड़ी गाड़ी चलिए।
हाँ। बड़ी गाड़ी पे। ठीक है।
तो हमने कहा यार हमारा लाइट लाइसेंस है।
हाँ।
तो बोले चलो अभी हाईवे हो जाएगा, मतलब तुरंत हो जाएगा, हाईवे हम करवा लेंगे।
हाँ, हैवी हम करवा देंगे। ठीक।
उसी दिन हम गए आरटीओ ऑफिस, उसी दिन एक हज़ार रुपये दिया, उसी दिन एनी टाइम मतलब हाईवे हाथों हाथ मिल गया।
मिल गया, उस समय का समय था।
उस समय का था
हाँ, अब तो 6 महीने साल भर लगता है।
जी।
हाँ।
उसी समय दिया हूँ दस बजे ग्यारह, और चार बजे हमको हाईवे लाइसेंस वो मुहर वोहर लगा के दस्तखत करके मिल गया, हाईवे हो गया।
हम्म, ठीक। ठीक है।
फिर मैं चला गया गाड़ी पे, ट्रक पे, तो सेकेंडी में ले गया।
अच्छा।
जब लाइसेंस हमारा हाईवे हो गया तो सेकेंडी में ले गया, सेकंड ड्राइवर में ले गया।
हाँ। सेकंड ड्राइवर में, हाँ। ठीक।
और गाड़ी गई थी गुवाहाटी, गुवाहाटी जा रही थी, तो ले गया भैया सेकंड में।
अच्छा। ठीक। हुँ, हुँ।
अब हमका शौक लगा कि कब हमका चलावे के मिली।
अच्छा। <laughs> हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल, शुरुआत में ऐसा लगता है कितना चला लें।
हाँ, कितना चला लें।
हाँ।
अब बैठे बैठे आगे बैठे बैठे देख रहे हैं, देख रहे हैं।
हाँ।
अब उसमें जो है माल लदा था जानवर, जानवर लदा था।
आहा! ठीक, जानवर की गाड़ी थी, हाँ।
तो जानवर की गाड़ी हर जगह तो देता नहीं उस्ताद, इस इसलिए उसमें पुलिस परेशान करती है, सब पैसे लेते हैं, जगह जगह भगाना पड़ता है।
ना। हाँ। हाँ, जगह जगह-जगह पे। हाँ।
तो जाने में उसने गाड़ी हमको नहीं दिया।
नहीं दिया।
गुवाहाटी पहुंच गए।
हाँ।
गुवाहाटी पहुंचने के बाद वहां से कोयला लोड किया, अंडर लोड, माल खाली हो गया, अंडर लोड कोयला लोड किया।
ठीक, हाँ। हाँ, अंडरलोड गाड़ी हुई।
अंडर लोड हुई तो उसमें दिन रात बराबर चलना है, कोई दिक्कत नहीं।
<clears throat> हाँ, कोई दिक्कत नहीं है।
अब हम कहा भैया दे दिन हाईवे पर, कहेंगे चलो,
हाँ, ठीक।
अब कहीं आराम से चलना, धीरे धीरे शुरुआत में, हाँ समझ के।
हाँ, धीरे-धीरे शुरुआत में समझ के, हाँ। <clears throat>
कहीं ये बोलेरो नहीं है, दस चक्का गाड़ी थी।
हाँ, बड़ी गाड़ी है। हाँ।
तो भाई जो है हाँ हड़बड़ाता है, फिर जो है उसको चलाए धीरे धीरे तो फिर बहुत तेज़ी में जब देख ली सो रहे हैं तो और तेज़ी में चले।
शुरुआत में तो दिल थोड़ा-सा हड़बड़ाता है सबका भाई। हुँ। और बढ़ावे का मन करे।
हाँ उसके बाद जब चलते रहे तो टायर पंचर हो जाए।
हाँ, तो धीरे-धीरे अनुभव आ गया। ए,
टायर पंचर हो जाए मतलब गिट्टी फिट्टी न निकाली, चलते रही।
हाँ, हाँ।
अब वो सो रहे तो एक बार भा पंचर, दो बार भा तो कहीं ना कहा कि आराम से चली हो तो सब सुकून रही, सही रहे।
हाँ, सही रही। तेज़ चलई हो तो गाड़ी डैमेज होई, टायर गरम पड़ी है, पंचर हो जाई जल्दी।
हाँ। और बैठ रहा है, कहा कि तुम्हें दो जने खोलो।
हाँ।
हमका कहा कंडक्टर का, कहा तुम लोग बनवाइए, खोलो, बांधो, चलिए।
कंडक्टर का दोनों जने खोलो बाँधो। हम्म, ठीक।
फिर भैया उसी से एक्सपीरियंस हमको हो गया कि आराम से चलना चाहिए।
हाँ, शुरुआत में और फिर वहीं से आपने बड़ी गाड़ी का सफ़र चालू कर दिया।
जी। वहीं से चालू कर जी।
ठीक, बहुत बढ़िया उस्ताद जी। अच्छा ये बताइए <clears throat> जैसे ज़्यादा सुविधाजनक सीखने के लिए ट्रक लाइन ज़्यादा अच्छी रहेगी कि बस ज़्यादा अच्छी रहेगी, ये बताइए?
हाँ। जी। नहीं, ट्रक ट्रक जी।
ट्रक ना? हाँ, सीखने में आसानी
सीखने के लिए आसानी ट्रक का होता है।
ट्रक में होता है।
जी।
क्यों?
असल में क्या है, बस में अब चालीस पचास बच्चे हों या सवारी हो, उनकी ज़िम्मेदारी होती है, ठीक।
सवारी हो, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
और ट्रक में क्या है कि ड्राइवर कंडक्टर दो ही लोग रहते हैं।
हाँ, कभी खाली भी रहती है।
कभी रात में चलना है तो रात में जो है रोड एकदम खाली है,
हाँ, और कभी माल ट्रक में लोड हुआ, कभी खाली लेके जाए।
कभी खाली लेके जा रहे हो आप,
तो वहाँ पर ज़्यादा जल्दी सीख जाएँगे।
उसमें जल्दी अब आदमी खोलता मूंदता उठता बैठता देखता है।
हाँ।
सीखने से ज़्यादा उसको देखना चाहिए कहाँ हमारी गाड़ी ये ले रही, कहाँ से क्या है, कहाँ सेल्फ गड़बड़ है, कहाँ कमानी का पटा है, कहाँ जोका है, कहाँ क्लिप है।
हाँ। हाँ, केवल स्टीयरिंग घुमाना ही ड्राइविंग नहीं होती है।
नहीं होती, उसको जानना ज़रूरी होता है, गाड़ी के बारे में भी जानना ज़रूरी होता है।
गाड़ी के बारे में भी जानना बहुत आवश्यक होता है। जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
अब
अच्छा ये बताइए <clears throat> जैसे मान लो किसी के पास जुगाड़ बड़ी गाड़ी का नहीं है, ट्रक वगैरह का, तो छोटी गाड़ी जैसे आपने बताया ट्रैक्टर और बोलेरो से शुरुआत की, तो क्या छोटी गाड़ी से सीखने के बाद बड़ी गाड़ी चलाने में सरलता रहती है?
जी जी जी। जी जी जी। हाँ जी जी जी, बराबर कर सकता है आदमी, बर, बराबर कर।
स्टार्ट कर सकते हैं, है ना? ड्राइविंग लाइन में अगर आना है तो शुरू शुरुआत में
भाई सबसे पहली बात तो ब्रेक क्लच एक्सीलेटर ये जानना चाहिए।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ।
और खुली गाड़ी है तो उसमें दिखाई पड़ता है कि हमारा कौन टायर गड्ढे में जा रहा है, कौन रोड पे चल रहा है, कौन पटरी में है, तो उसका नॉलेज हो जाता है।
हाँ, ये सही है। हाँ।
और उसके बाद जब बड़ी गाड़ी बैठोगे तो कुछ तो दिखाई नहीं पड़ेगा, अनुभव से चलना है।
नहीं, उसमें तो अनुभव से चलेगा। हाँ।
फिर अपने आप ऑटोमेटिक आदमी आगे को देखना नहीं, आधे कम से कम 500 मीटर दूरी देखना चाहिए कि हाँ तुरंत नहीं देखना कि हमारी गाड़ी वो पेड़ है, डार है या तार है या कोई छत है, हमारी गाड़ी का छत तो नहीं कहीं टच होगा, माल तो नहीं टच होगा, बॉडी तो नहीं टच होगी, गाड़ी निकल जाएगी नहीं।
हाँ, तुरंत नहीं देखना है। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
दूर से बड़ी गाड़ी में ये अनुभव होना चाहिए, दूर से अनुभव लगाना चाहिए।
बड़ी गाड़ी में ये अनुभव बिल्कुल। जी जी जी। जी जी जी। तो शुरुआत में तो ये अनुभव आने में समय लगता है।
हाँ जी सर, शुरुआत में, लेकिन अगर आपको कुछ पता है पहले से
हाँ पहले से। हाँ तो जल्दी अनुभव आ जाएगा।
तो जल्दी अनुभव होगा, फिर उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
इसीलिए <clears throat> शुरुआत छोटी गाड़ी से या ट्रैक्टर वगैरह से करना भी अच्छी बात है है ना?
जी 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 जी। भी अच्छी बात है हाँ जी, कर सकते हैं।
कर सकते हैं। जल्दी सीखना है तो।
जल्दी सीखना जी।
और बाकी ट्रक लाइन में तो भाई उस्ताद के ऊपर है कि उस्ताद कितना देता है नहीं, और एकदम ज़ीरो पर है, कुछ नहीं जानते हैं तो बहुत समय लगेगा फिर, है ना?
वो तो है ही है, कितना देता है। हाँ बहुत समय लगेगा, बहुत समय लगेगा।
इसलिए छोटी गाड़ी से पहले कुछ सीख लें, उसके बाद हमारे वीडियो हैं, इससे अनुभव लीजिए आप।
सीख लें। जी अनुभव लीजिए जी।
अनुभव लेने के बाद फिर बड़ी गाड़ी का सफ़र चालू करिए।
बड़ी गाड़ी सफ़र करिए।
ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद उस्ताद जी जानकारी देने के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी बहुत गाड़ी तुरंत चढ़ जाएगी।
जी, देखे भैया, हमारे उस्ताद जी ने क्या बताया, ये सारे पॉइंट हैं जो इनके जीवन के अनुभव हैं, कैसे इन्होंने शुरू किया, कैसे छोटी गाड़ी से शुरुआत की, ट्रैक्टर से शुरुआत करी, बोलेरो चलाई, कमांडर चलाई, उसके बाद कैसे ट्रक में पहुंचे।
हाँ।
और देखिए ट्रक में जाने के बाद इनको सीखना नहीं पड़ा फिर, क्योंकि इनको अनुभव था पहले से ड्राइविंग का।
जी जी नहीं। अनुभव था जी जी।
इसीलिए हम आपको बताते हैं कि शुरुआत आप करिए छोटी गाड़ी से।
जी। छोटी गाड़ी जी जी।
जरूरी नहीं कि आपके पास ट्रक बस ही हो तभी ड्राइविंग सीखें, कोई भी छोटी गाड़ी हो, नहीं ट्रैक्टर तो हर गांव में रहता है, उससे शुरुआत करिए अगर सीखना।
और ना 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 कोई ना ना। जी जी।
और एक उस्ताद जी ने बताया कि लगन का होना बहुत आवश्यक है।
लगन होना चाहिए, लगन होना चाहिए।
आपकी अगर इस लाइन में लगन है तभी आइए, तब जल्दी सीख जाएंगे।
लगन है तभी है। जी जी।
और अगर लगन नहीं है तो दोस्त फिर कोई कोई भी काम हो बिना लगन का फिर आदमी सफल नहीं हो पाता।
भाई कोई घोर के तो पिलाएगा नहीं।
ठीक है दोस्तों, आशा करते हैं वीडियो आपको नॉलेजफुल लगा होगा। मिलते हैं इसी तरह के अगले नॉलेजफुल वीडियो में। और एक रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करेंगे। और कहां से आप वीडियो ये देख रहे हैं अपना नाम और जगह का नाम जरूर कमेंट करेंगे, ताकि हमको पता लगे कि कहां कहां हमारा वीडियो हमारे मित्र देख रहे हैं। ठीक है दोस्तों, और एक लाइक जरूर कर देंगे, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं इसी तरह के अगले नॉलेजफुल वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, सुरक्षित रहिए, सुरक्षित चलिए। जय हिंद, जय भारत।